जब जनता ने हरा दिया भारती जनता पार्टी को जो पंचायत के चुना हुए थे उसमें बुरी तरीके से भारती जनता पार्टी हार गई उस हार का बदला लेने के लिए भारती जनता पार्टी ने अपने गुंडों को सडकों पे छोड़ दिया और पूरा का पूरा चुनाव लूट लिया जिला पंचायत में जो कुछ किया वो सब के सामने है उससे भी एक कदम आगे निकल गए बलाप्रोमो के चुनाव में जब जनता ने ने हरा दिया तो जनता का बहुमत का मजाब उड़ाने के लिए अपमानित करने के लिए लोकतंत में भारती जनता पार्टी ने अपने गुंडों को खुली छूट दी है और मैं आपको कह सकता हूँ पूरी तरीके से प्रसासन के लोग इसमें जिम्यदार हैं वो शामिल थे कई जगे से ब्लाक पुर्गों महां से ये ख़वर आ रही है कि भारती जनता पार्टी के लोग को अंदर बठाय हुआ था जब अपना पर्चा देने गए या पर्चा को भढ़ने गए उसी समय वहां से निकल करके आए और उन्हें मार पीट की इस सीमा तक भारती जनता पार्टी गई है ऐसा लोग तंतर में कभी नहीं हुआ होगा जो भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया है गुर्णों को खुली छूट दिये अखले जी जो साड़ी खेंची गई है कि यह मतलब ऐसा तो कभी को तस्वीर आस तक आई नहीं वहार यह भारती जनता पार्टी जो अपने द्वाई देती थी कि इस साथ सुतरी पार्टी कोई नहीं है लोकतंत की पज़़दर बने वाली और फिर तब जब उत्तरपरदेश के मुख्यमंतरी की योगी हो एक उत्तरपरदेश के मुख्यमंतरी योगी हो उन्होंने किसको खुली छूट दी थी कहीं यही लगता है कि भादी जंता पार्टी ने पूरी तरीके से गुंडों को छूट दी दी जो 400 करो इसी वज़े से हमारी बेहन को अपमानित होना पड़ा उसकी साहिता खीची याद रखना जिन अधिकारियों ने इस तरह का काम किया उन अधिकारियों का भी हिसाब किताब किया जाएगा समय आने पर वो मिला बोल सकने की स्थिती में नहीं है हमने बाद की बड़ा शौक में दिख रही है आपने इसे बाद की वो दुखी थी इस वभाबे का दुखी तो थी लेकिन जो उनके साथ घटना हुई वो पूरा बताया उन्होंने पूरे उत्तपदेश के अधिकारी जो जिम्मेदार अधिकारी थे उन्होंने अपने मुबाइल बंद किये हुए थे कोई भी नेटवर्क के अंदर नहीं था क्योंकि वो जानते थे कि अगर कोई बात आएगी तो उनके उपर आएगी इसलिए उन्होंने मुबाइल को आउट ओफ गवरे जिरिया कर दिया था पहले ही जिस सरकार के अधिकारीहोंने अपने मुबाइल को out of coverage area कर दिया हो तो उसे क्या उमीद करोगे आप क्या अधिकारियों नहीं हस्ता चेप किया क्या जिला अधिकारियों नहीं हस्ता चेप किया क्या पुलिस परसासन नहीं मिलकर के इतना अपमानित किये लोगों को पूरा पुलिस ना अपमानित किया है और उमीद कैसे करोगे आप भारती जंता पार्टी के लोग पूरे गुंड़ों को सडकों पे शोड़े हुए जो दूसरों को कहते थे गुंड़ा पार्टी आज वो सबसे बड़ी गुंड़ा पार्टी निकली तो भारती जंता पार्टी निकली माता परसाथ पांडे जी से मैंने बात की रात में उन्होंने भी यह कहा कि ऐसा कभी नहीं हुआ होगा जो इस बार भाती जन्ता पार्टी ने कराया वो नमंकर नहीं कर सके अपना पर्चा फाइल नहीं कर सके सोचिए आप उनको भी अप्मानित होना पड़ा परचे के लिए पोलिटिकली कैसे जॉब देने की तैरी कर रहे हैं आप लोग इन सारी 2022 में चुनाव घोसी तोदी उत्तपरेश की जंता इन्हें हटा देगी उखाड फेक देगी अख्लेश जी समाजवादी पार्टी पूरी इमानदारी से उस महिला के साथ है उसके सम्मान के लिए पूरी लड़ाई लड़ने का काम समाजवादी पार्टी करे गी अख्लीजी आप पकुछ लोग वेंग कर रहे हैं, पपू या दो ने एक वेंग किया कि बाबू तुमसे न हो पाइगा आप तो घर में बैटे वे हो, मेरी पाई इतने संसादन होते तुम्हें जाने क्या कर देता हां हम पर तुनी हो पाइगा ये बात तो ठीक क्या रहे हैं लेकिन उत्तापदेश की जनता बदलाव चाहती है और बहुत जल्दी आप देखिएं उत्तापदेश में बदलाव की कैसी लहर चलेगी सर असों दिन वैसी कल आया है उन्होंने बोला एम वाई फैक्टर नहीं चलेगा जो लोग बी आगे जनता में बात करना चाहते हैं आप आदि अधुरी बात मत करिये आप कहिए कि जो भी दल आ रहा है वो चाहता है कि विकास हो और विकासकिसी ने किया तो समाजादी पाठी ने अपना करके दिखाया लेकिए सवाल यह है कि लोग तंत्र बचेगा तभी तो विकास होगा जब आपके बोर्ट के अधिकार को ही छीन लिया जाएगा अगर आप बोर्ट डालने जाओगे तो वहाँ पर भाती जंता पार्टी के उन्टे पहले ही बैठे मिलेंगे आपको जिस जले का ڈی ایم ایس पी खुदर चुनाम को हराने के लिए बैठा हो तो क्या उम्मीद करो कि उनसे आप ऐसे अधिकारियों की भी समाजवादी पार्टी सुची बना रही है कि जिन्होंने समाजवादी पार्टी और आम जंता को अपमानित किया है उनकी भी सुची बन रही है